हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का टू अनदर फैंटेसी प्रीव्यू। ये है सेकंड प्रैक्टिस मैच न्यूजीलैंड का before their tour begins versus England. अब ये खेला जाएगा at the county ground in Bristol. यहाँ पे खेला गया था quarter final one day cup का सिर्फ कुछ ही दिन पहले, एंड अब यहाँ पे होगा मुकाबला ग्लॉस्टरशायर वर्सेस न्यूजीलैंड का। विन प्रेडिक्शन ऑब्वियसली इस मुकाबले का न्यूजीलैंड का है। बहुत सारी टीम न्यूज़ है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा एंड इंश्योर कि you hit the like button and join us at the rate Fantasy Cric Pro. Final teams and updates आपको वहीं पे मिलेगी। ये गेम में आप सिर्फ मिनी जीएलजी खेलो, स्मॉल लीग्स खेलना बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। इस प्रैक्टिस मैचेस में बहुत सारा एक्सपेरिमेंटेशन होता है एंड वेदर कंडीशंस क्लियर है इस मुकाबले के लिए। एक पूरा गेम यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इंश्योर कि आप बेल आइकन हिट करें ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आते रहें। अब चलते हैं आज के team news and squad news की तरफ। उसके पहले पिच कंडीशंस इस मुकाबले में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कुछ initial help for pacers. Last few matches में कुछ ऐसा ही दिखा है एंड वनडे कप में भी हमने देखा कि फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग बहुत ज़्यादा मुश्किल थी, कुछ वेरिएबल बाउंस भी था ट्रैक में, उसके बाद बैटिंग कंडीशंस थोड़ी बेटर हो जाती है। तो टीम स्पेशली अगर न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करती है तो then you can watch out for it, क्योंकि यहाँ पे जब आप स्क्वाड न्यूज़ देखते हो तो we start with the Gloucestershire side of things. यहाँ पे इन्होंने अनाउंस ही सिर्फ 11 प्लेयर्स को किया है एंड क्योंकि ये वनडे कप के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं ऑन ट्यूसडे, इन्होंने काफ़ी वीक स्क्वाड यहाँ पे अनाउंस किया है। तो यहाँ पे आप स्क्वाड देखें, जो फिलिप्स, टॉमी बोमन जो अभी ही खेल के आ रहे हैं ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 के सामने, same for Will Nash, Zafar Gohar जो इनके फॉरेन प्लेयर हैं, पाकिस्तान के प्लेयर हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन है, थोड़ी बैटिंग कर लेते हैं। Ahmed Saeed, Ed Middleton, Josh Shaw जो थोड़े इनके रेगुलर हैं, थोड़ा मूवमेंट मिलता है इन्हें अप टॉप। डोमिनिक गुडमैन, जमान अख्तर भी जो भी खेल चुके हैं इनके लिए पेस बॉलिंग करते हैं, लूक चार्ल्सवर्थ एंड जमान शफ़ी। तो इनकी जो ज़्यादातर टीम है यहाँ पे आप देख रहे हो कि सेकंड इलेवन वाली टीम है। ये जो आप जमान शफ़ी पढ़ रहे हैं ये एक 16 साल के लड़के हैं, तो काफ़ी इन्होंने रूकीज़ को भी यहाँ पे अनाउंस किया, ये विकेट कीपिंग करते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपके पास एक लेफ्ट आर्म स्पिनर भी है नेश। तो I think कि न्यूजीलैंड ऑब्वियसली एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फेवरेट्स है, बट इस इस टाइप के मुकाबले में आप किस चीज़ का फेवर ले सकते हो इस बात का हम डिस्कशन करेंगे आगे as we go through this preview. अब याद रखना ऐसे मुकाबले में आधे से ज़्यादातर लोग के पास स्क्वाड इन्फॉर्मेशन ही नहीं होती है, तो अगर लाइनअप्स अनाउंस नहीं होते हैं वो सिनेरियो में ये इन्फॉर्मेशन होगी सिर्फ 10 टू 15% लोगों के पास, तो वहाँ पे आपको एक काफ़ी बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा इन द गेम. सो इस बात का ध्यान रखिएगा कि लाइनअप्स नहीं अनाउंस हो तो फिर आप मिनी जीएल्स वहाँ पे अच्छे से ज्वाइन कर सकते हो, एज ये प्लेयर्स खेलेंगे इसकी गारंटी सिर्फ हमारे पास है। क्यों?
अब यहाँ पे सिलेक्ट परसेंट देखिए, जैक टेलर को 79 परसेंट लोगों ने लिया है, स्क्वाड में नहीं है। हैरी टेक्टर को 29 परसेंट लोगों ने स्क्वाड टीम में लिया है, स्क्वाड में नहीं है। ओली प्राइस को 76 परसेंट लोगों ने लिया है, ये तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी हाई है, स्क्वाड में नहीं है। मिचेल सैंटनर भी 78 परसेंट है, इनका खेलना भी बहुत ज़्यादा अनलाइकली है। पॉल वैन मीकरन 82 परसेंट लोगों ने लिया है, वापस ये स्क्वाड में नहीं है। तो अगर यहाँ पे लाइनअप्स अनाउंस नहीं होती, अगर मैच का ऐसे डोमेस्टिक मैचेस में बहुत बार होता है कि मैच लेट शुरू होता है, लाइनअप्स अनाउंस नहीं होती है, एंड वो केस में आपको एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा एडवांटेज मिल जाता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं न्यूजीलैंड की तरफ। तो न्यूजीलैंड की बात करें, जिमी नीशम आज रात को खेलेंगे द हंड्रेड का फाइनल, तो डेफिनेटली अवेलेबल नहीं रहेंगे। Santner, Conway and Phil Allen, इन्होंने 24 घंटे से कम में पहले ये मैच खेला है, एंड कॉनवे एंड एलन का तो आपको पता है कि लंबे लंबी बैटिंग करके आ रहे हैं, तो बहुत ही अनलाइकली है कि ये भी खेले इस मुकाबले में। अब कौन से प्लेयर्स हैं जिनका खेलना यहाँ पे लाइकली है, अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिलनी चाहिए जो पहला गेम नहीं खेले। अब ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा अजम्पशन है ये, एज हमें कोई अश्योरिटी नहीं है इस बात की। हो भी सकता है कि लॉकी जेमिसन एंड जिन्होंने पहला गेम खेला वही आके सेकंड गेम खेल के जाए, बट मुझे लग रहा है कि जो प्रैक्टिस मैच का पर्पस यही होता है कि आप सारे स्क्वाड को एक बार अपॉर्चुनिटी दे पाओ। तो Matt Henry, Ish Sodhi, Jacob Duffy, इन्होंने मैच खे, खेला नहीं। मार्क चैपमैन को बैटिंग मिली नहीं, डैरिल मिचेल ने मैच खेला नहीं, डीन फॉक्सक्रॉफ्ट को बैटिंग नहीं मिली एंड एडम मिल ने मैच खेला नहीं। टिम साउदी भी यहाँ पे खेल सकते हैं। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अगर आप ये मुकाबला खेल रहे हैं, इन प्लेयर्स पे आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे सकते हो। उसके अलावा Santner, Conway, Finn Allen and Neesham की न्यूज़ न्यूज़ के बारे में ज़रूर याद रखिएगा। एंड ऑब्वियसली ग्लॉस्टरशायर के प्लेयर्स को जब आप पिक करोगे, यहाँ पे इन प्लेयर्स को पिक करके आपको बहुत बड़ा एडवांटेज मिलने वाला है, क्योंकि इन प्लेयर्स सबका सिलेक्शन परसेंट टेन परसेंट से कम है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अब बनाते हैं एक रफ टीम इस मुकाबले के लिए। तो जो चीज़ें हमने डिस्कस की वही बेसिस पे बनाएंगे अब एक रफ टीम। टिम सीफर्ट का खेलना यहाँ पे लाइकली है, ये है ही यहाँ पे T twenties and practice matches दोनों के लिए, तो इनका तो खेलना यहाँ पे बनता है। जमान शफी डेफिनेटली खेलेंगे, बट मुझे नहीं लग रहा कि ट्राई करने लायक है, ज़्यादा इन्होंने क्रिकेट खेली नहीं है, बैटिंग से भी नंबर्स कुछ खास नहीं है। जेम्स ब्रेसी, बेन वेल सब के सब अनअवेलेबल। फिर आए बैटिंग सेक्शन की तरफ, जैक टेलर की बात मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, अनअवेलेबल है। डैरिल मिचेल को खेलना चाहिए इस मुकाबले में and so should Glenn Phillips, तो आप दोनों को पिक कर सकते हैं यहाँ पे। उसके अलावा मार्क चैपमैन को भी मैं खेलता हुआ देख रहा हूँ इस मुकाबले में। वापस याद रखिए यहाँ पे Marcus Harris, Miles Hammond, Ben Charlesworth, इनमें से कोई भी अवेलेबल नहीं है। आपको डिफरेंशियल ट्राई करना है T Boorman and Joe Phillips. अब याद रखिए एक और प्लेयर है यहाँ पे डीन फॉक्सक्रॉफ्ट, न्यूजीलैंड से, प्रैक्टिस मैचेस के लिए ही है यहाँ पे, ये कोई और मैचेस खेलने नहीं आए हैं, प्रैक्टिस मैचेस हो जाएंगे तो ये और आदित्य अशोक ये दोनों चले जाएंगे वापस।
तो मुझे लगता है कि इन्हें अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए यहाँ पे, मे बी इन्हें थोड़ी सी यहाँ पे प्रैक्टिस मिल जाए एंड थोड़ा हाई लेवल एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्हें मिल जाए। फिन एलन मैंने जैसे कहा लास्ट नाइट ही खेल के आ रहे हैं, चैड बॉयस में भी खेले मे भी ना खेले। उसके अलावा ऑलराउंडर्स की बात करें, Mitchell Santner unlikely, O Price unavailable, Rachin Ravindra as upcoming talent है, मुझे लग रहा है कि वापस इन्हें मौका यहाँ पे मिलना चाहिए। T Price unavailable, Anwar Ali unavailable, Zaman Akhtar इन्हें मैं ज़रूर पिक करूंगा एज इन्हें कुछ अपफ्रंट मूवमेंट मिल सकती है एंड काफ़ी डेंजरस पेसर है। एंड दूसरे जो पिक है मेरे ग्लॉस्टरशायर से ज़फ़र गोहर, वापस लेफ्ट आर्म स्पिनर है एंड थोड़ी बैटिंग से आपको वैल्यू ये दे सकते हैं, तो ये दोनों अच्छी पिक्स है। ई मिडल्टन को भी आप ट्राई कर सकते हो कुछ टीम्स में, इन्हें इनके भी नंबर्स ठीक ठाक है, बट एज इनका सीनियर एक्सपीरियंस ज़्यादा है तो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जैसे मैंने कहा लॉकी फर्गसन ने पहला मुकाबला खेला था, प्लस ये एक इंजरी प्रोन बॉलर है। अब मैं किस एंगल से सोच रहा हूँ कि मैनेजमेंट क्या क्या चीज़ें सोचेंगी एंड वो हिसाब से किस प्लेयर को खिलाएंगे या नहीं खिलाएंगी, एंड हेंस मेरे हिसाब से इन दोनों का तो खेलना अनलाइकली है इस मुकाबले में। इश सोडी को खेलना चाहिए तो मैं अभी के लिए इन्हें पिक कर रहा हूँ। जॉश शॉ एक बहुत ही अच्छी टैलेंट है तो इन्हें भी पिक किया जा सकता है, अपफ्रंट इन्हें मूवमेंट मिलती है एंड मैं अभी के लिए यहाँ पे जा रहा हूँ विथ मैट हेनरी एज मुझे लग रहा है इन्हें भी मौका मिलना चाहिए। बहुत ही लाइकली है कि न्यूजीलैंड अपनी इलेवन एक बार अनाउंस कर दे एंड अगर वो हुआ तो फिर ये मैच खेलना बिल्कुल ही वेस्ट बन जाएगा। एज फिर क्योंकि हम सबको पता है कि ग्लॉस्टरशायर की इलेवन ऑलरेडी अनाउंस्ड है तो फिर ड्रीम इलेवन उस चीज़ को यहाँ पे दिखा देगा। अगर इस मैच में इलेवन ना अनाउंस्ड हो तो बेहतर, अनाउंस्ड हो तो फिर कुछ ही लीग्स खेलिए, ज़्यादा मत खेलेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बात की बात करें तो जैसी इनकी बैटिंग है, जैसे जैसी ग्लॉस्टरशायर की बैटिंग है बहुत ही ज़्यादा इनएक्सपीरियंस्ड है, तो अगर ये पहले बैटिंग करते हैं तो मैं इनमें से आधे बैटर्स को हटा दूंगा एंड यहाँ पे जो भी बॉलर्स अनाउंस्ड है उन्हें मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा, एज बॉलर्स का यहाँ पे बॉल वाला चलेगा एंड फिर मैं जाऊंगा बॉलर्स के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन। रचिन अभी भी सेफेस्ट चॉइस है एंड वाइस कैप्टन में जाऊंगा विथ मैट हेनरी, रिवर्स भी कर सकते हैं based on the pitch conditions. तो ये रही अभी के लिए टेंटेटिव टीम। उसके लिए जो उसके अलावा जो भी फाइनल अपडेट्स है वो आपको मिलेंगी ऑन टेलीग्राम, वहाँ जुड़ना मत भूलिएगा एंड जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.